हे नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विनय। फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी लोगों को एक ऐसी स्कॉलरशिप के बारे में बताने वाला हूं फ्रेंड्स, जिसकी मदद से आपको चार लाख रुपए की स्कॉलरशिप मिलेगी। जी हाँ फ्रेंड्स, आप सभी लोगों ने सही सुना, आपको इस स्कॉलरशिप के माध्यम से चार लाख रुपए मिलेंगे। वो कैसे मिलेंगे फ्रेंड्स, मैं आप सभी लोगों को बता देता हूँ। फ्रेंड्स, फर्स्ट ईयर में आप सभी लोगों को एक लाख बीस हज़ार की स्कॉलरशिप मिलेगी। उसके बाद उसके अगले ईयर आपको फ्रेंड्स अस्सी हज़ार स्कॉलरशिप मिलेगी। ऐसे करके फ्रेंड्स पाँच साल तक आपको जो स्कॉलरशिप मिलने वाली है, टोटल करके आपको चार लाख रुपए की स्कॉलरशिप यहाँ पर मिलने वाली है। तो फ्रेंड्स वीडियो को अंत तक देखिए, नहीं तो फ्रेंड्स आपको बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी आपसे मिस हो जाएगी। बहुत से दोस्तों को इस स्कॉलरशिप के बारे में नहीं पता है, तो मैं गुजारिश करता हूं फ्रेंड्स, अगर आपके भाई बंधु कोई भी अगर इंटर में इस बार का एग्ज़ाम दे रहे हो या कोई भी इस बार एग्ज़ाम देने वाला हो या अगली बार एग्ज़ाम दोगा, तो फ्रेंड्स इस वीडियो को उस तक ज़रूर पहुंचा दीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स अगर ये वीडियो उसकी ज़िंदगी बदल सकती है, क्योंकि चार लाख की स्कॉलरशिप बहुत बड़ा अमाउंट होता है, जिसकी मदद से वह कोई भी कोर्स आगे चल के कर सकता है और अपने फ्यूचर को एक अच्छी ब्राइट दिशा में ले जा सकता है। तो फ्रेंड्स वीडियो को उस अपने दोस्त और भाई के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स मैं आप सभी लोगों को बता देता हूं कि इस स्कॉलरशिप की एलिजिबिलिटी क्या है। तो फ्रेंड्स इस स्कॉलरशिप का नाम है यूपी Inspire scholarship, जो कि ministry of science and technology Bharat सरकार के द्वारा दिया जाता है। और फ्रेंड्स यह केवल एक परसेंट बच्चों को ही दिया जाता है और बहुत से केवल एक परसेंट बच्चे ही इस स्कॉलरशिप के बारे में जानते हैं। तो इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या, क्राइटेरिया क्या है, मैं आप सभी लोगों को बता देता हूँ। फ्रेंड्स अगर आपने 12th में 80 प्लस मार्क स्कोर किया है फ्रेंड्स, आपके जो परसेंटेज है पिछली कक्षा में 80 प्लस हैं, तो फ्रेंड्स आप इस स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल हो जाते हैं, क्योंकि जो इस स्कॉलरशिप का हर बार कट ऑफ बनता है फ्रेंड्स, वह स्टेट वाइज बोर्ड वाइज इसका कट ऑफ बनता है, जिसमें एक परसेंट बच्चों को इसमें लिया जाता है। तो फ्रेंड्स इस बार जो आप सभी लोगों का यूपी बोर्ड का कट ऑफ गया था 12th के स्टूडेंट का फ्रेंड्स, वह अठहत्तर परसेंट गया था। तो अठहत्तर परसेंट के ऊपर जितने भी यूपी बोर्ड के बच्चे थे वह इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल थे। तो फ्रेंड्स अगर आप इस बार 12th का एग्जाम देने वाले हैं तो फ्रेंड्स आपको मानकर चलना है कि आपको 80 प्लस का जो परसेंटेज है अपने 12th में लाना है, तभी फ्रेंड्स आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल होगे और आप इस फॉर्म का जो लाभ है उसको ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस फॉर्म में आगे की प्रक्रिया क्या है मैं आप सभी लोगों को बता देता हूँ। फ्रेंड्स अगर आपने 12th में साइंस बोर्ड से अगर परसेंटेज अच्छा गेन किया है फ्रेंड्स, 80 प्लस स्कोर किया है, तब फ्रेंड्स आप इस स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल है। आपको कोई भी और स्कॉलरशिप भरने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आपको जो एक लाख बीस हज़ार की स्कॉलरशिप है वह पहले साल एकदम फ्री में दी जाएगी। आपको इसके लिए ज़्यादा कुछ करना नहीं है फ्रेंड्स, बस आपको इसके लिए करना क्या है मैं आप सभी लोगों को बता देता हूँ। फ्रेंड्स आपको यहाँ से बीएससी या तो बीएससी ऑनर्स की जो कोर्स होता है उसमें फ्रेंड्स आप सभी लोगों को एडमिशन लेना है।
बुलाती।
तो दोस्तों यहाँ से आप सभी लोगों को Inspire scholarship का रिवार्ड यहाँ सभी लोगों को दिख रहा होगा कि यहाँ पर आप सभी लोगों को अस्सी हज़ार पर एनम स्टडी के लिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी की तरफ से दिया जाता है। तो यहाँ से आप सभी लोगों को किस प्रकार यह दिया जाता है उसको भी आप सभी लोगों को देख लेना है। तो यहाँ से जो स्कॉलरशिप वैल्यू है फ्रेंड्स, यहाँ से आप सभी लोगों को कैश पे आउट सिलेक्टेड स्टूडेंट यहाँ से साठ हज़ार रुपये फ्रेंड्स आपको तुरंत भेज दिए जाते हैं। उसके बाद जो बीस हज़ार और रहता है फ्रेंड्स आप सभी लोगों का गर्मियों के छुट्टियों में फ्रेंड्स आप सभी लोगों को एक प्रोजेक्ट दिया जाता है इस स्कॉलरशिप मैनेजमेंट की तरफ से। फ्रेंड्स यदि आप उस स्कॉलरशिप के प्रोडक्ट प्रोजेक्ट को सबमिट करते हैं तो फ्रेंड्स जो बीस हज़ार का स्कॉलरशिप है आपके खाते में और क्रेडिट कर दिया जाता है। तो टोटल यहाँ से आप सभी लोगों को एक साल में अस्सी हज़ार रुपये की स्कॉलरशिप प्रोवाइड की जाती है। तो अगले यह स्कॉलरशिप आपको बीएससी करते हैं उसके तीन साल तक अस्सी अस्सी हज़ार प्रोवाइड किया जाता है। उसके बाद फ्रेंड्स यदि आप एमएससी भी करते हैं उसी सब्जेक्ट से, जो जो सब्जेक्ट इसमें दिए गए हैं मैं आगे आप सभी लोगों को सब्जेक्ट भी दिखाऊंगा, तो उसमें भी फ्रेंड्स आपको जो अस्सी अस्सी हज़ार की स्कॉलरशिप टोटल पाँच साल यहाँ पर मिलने वाली है। तो आप सभी लोग गुणा कर सकते हैं, आठ पंच चालीस टोटल यहाँ से चार लाख रुपए का जो स्कॉलरशिप है आप सभी लोगों को यहाँ से एकदम नॉर्मली मिलेगा। तो आप सभी लोगों को यहाँ पर दिख रहा होगा। तो दोस्तों यहाँ से आप सभी लोग Inspire scholarship का जो कट ऑफ है पिछली बार 19-20 में कितना गया था, यहाँ से आप सभी लोग देख रहे होंगे कि, कि जो आपका स्टेट बोर्ड है उत्तर प्रदेश का, यहाँ पर फ्रेंड्स 19 में कट ऑफ अठहत्तर पॉइंट एट परसेंट यहाँ से कट ऑफ गया था, जिसमें इसके ऊपर वाले जो भी बच्चे यूपी बोर्ड से थे उस स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल थे। तो फ्रेंड्स बहुत से लोगों को स्कॉलरशिप के बारे में पता नहीं रहता और वो यूपी स्कॉलरशिप के चक्कर में परेशान रहते हैं। केवल आठ से नौ दस हज़ार रुपये की स्कॉलरशिप के लिए इतना कुछ है ना परेशान होना पड़ता है, जात निवास आय तरह तरह के सर्टिफिकेट, उसके बाद आधार वेरिफिकेशन जैसी कई प्रक्रियाएं से झेलना पड़ता है। लेकिन यहाँ पर आपको ऐसा कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है, केवल एक फॉर्म को सबमिट करना है और जो आपका स्कॉलरशिप है वो यहाँ से कंप्लीट हो जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ से आप सभी लोग देख रहे होंगे कि स्टेट वाइज इसकी कट ऑफ क्या यहाँ पर रही है। तो आपको स्टेट वाली जो कट ऑफ है फ्रेंड्स वो भी आपको अब इस चैनल के माध्यम से आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि स्कॉलरशिप से रिलेटेड आपको सभी सभी जानकारियाँ यहाँ पर इस चैनल पर मैं प्रोवाइड करता रहूँगा। तो जो स्कॉलरशिप भरने का ऑफिशियल नोटिस है मैं आप सभी लोगों को यहाँ से दिखाने वाला हूँ। Department of science and technology inspire programme के तहत यह दिया जाता है। फ्रेंड्स यदि आप बीएससी में एडमिशन लेते हैं इंटर के बाद तो फ्रेंड्स आपको कौन सी प्रक्रिया करनी है यहाँ से आप सभी लोगों को दिख रहा होगा कि आपको अपना जो नाम है यहाँ पर फिल कर देना होगा। उसके बाद आप किस कोर्स को मतलब किस कोर्स में है उसको फिल कर देना है। अगर आप बीएससी में हैं तो बीएससी कर देना है। यदि आप एमएससी कर रहे हैं तो एमएससी में कर देना है। यहाँ से आप सभी लोगों के सब्जेक्ट यहाँ पर दिए गए हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप इस इस सब्जेक्ट से बीएससी या एमएससी करते हैं तभी जो आपकी स्कॉलरशिप है वह वैलिड होगी और आपको स्कॉलरशिप वहाँ से मिलेगी। तो यहाँ से आप सभी लोगों को दिख रहा होगा physics, mathematics, botany, chemistry, statistics, zoology, anthropology, geology, biochemistry, astrophysics, geophysics, microbiology, electronics, geochemistry, biology, anthropology. तो यहाँ से आप सभी लोगों को इतने सब्जेक्ट दिए गए हैं। यदि इस आप सब्जेक्ट से बीएससी या तो एमएससी करते हैं तो फ्रेंड्स आपको यहाँ से ये जो स्कॉलरशिप है यहाँ से प्रदान की जाती है। यहाँ से ऑफिशियल नोटिस मैंने आप सभी लोगों को दिखा दिया है और कैसे इसमें एडमिशन प्रक्रिया करना है वो भी मैं आपको जल्द से जल्द बताऊँगा। तो फ्रेंड्स हमारे वीडियो के साथ जुड़े रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि इस बार की तो जो स्कॉलरशिप है फ्रेंड्स उसकी डेट ओवर हो चुकी है। लेकिन फ्रेंड्स यदि आप 12th में हैं तो इस बार अच्छे से अच्छा परसेंटेज बनाइए और इस स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल हो जाइए। और अगली बार जब इसका नवंबर में, इस नवंबर 2022 में इसका फॉर्म आएगा तो मैं आप सभी लोगों को सूचना दूंगा। तो फ्रेंड्स आप इस स्कॉलरशिप को भर दीजिए और जो इसका पैसा है आपके खाते में आ जाएगा और आसानी से आप चाहे जो भी तैयारी करिए आपको पैसे की कमी कभी नहीं होगी। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसा लगा, इस स्कॉलरशिप से जुड़ी और भी जानकारी अगर आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। इस स्कॉलरशिप से जुड़ी छोटी सी छोटी जानकारी मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा, क्योंकि जो मेरा दोस्त है फ्रेंड्स उसको भी ये स्कॉलरशिप मिल रही है। उसी ने मुझे बताया है कि आप अब ज़्यादा से ज़्यादा इस स्कॉलरशिप को बच्चों को बताइए, जिसकी वजह से बच्चों को भी फ़ायदा हो। और फ्रेंड्स मेरे दोस्त जो कि मेरे साथ ही एमएससी कर रहा है वो भी इस बार एमएससी फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया है और उसका अस्सी हज़ार का स्कॉलरशिप फिर आ चुका है। टोटल वो फ्रेंड्स अब तक ढाई से तीन लाख की स्कॉलरशिप उसकी आ चुकी है। तो उसी ने मुझे जो प्रमोट किया है कि बताया है कि स्कॉलरशिप के बारे में सभी बच्चों को बताइए। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। जो भी सुझाव हो मैं आपको जानकारी प्रोवाइड करता रहूँगा। Thanks for watching.